नमस्कार फ्रेंड, मैं हूं चंदन पटेल और देखिए आज मैं बात करने जा रहा हूं Vikas Proppant and Granite के ऊपर। आप ये ध्यान से देखिए, ये कंपनी एग्रो प्रोडक्ट बनाने वाली कंपनी है जो कि एक बहुत ही बढ़िया लेवल पर आके टिकी है और आपको बहुत ही अच्छा प्रॉफिट देगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो वन ईयर का रिटर्न और वन मंथ का रिटर्न सब माइनस में है। देखिए वन ईयर में लगभग 58% माइनस में है और वन मंथ में लगभग 5% माइनस में है। ये चीज़ आप ध्यान से देखिए। बावन वीक लो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है तीन रुपये पच्चीस पैसे और बावन, सॉरी, बावन वीक हाई और बावन वीक लो आपको पचहत्तर पैसे मिल रहा है और मार्केट कैपिटलाइजेशन केवल बस 48 करोड़ का है। अगर हम शेयर होल्डर्स की बात कर लें तो लगभग 94.3 के शेयर होल्डर्स हैं। और अगर देखिए आप ये मत समझिए कि मेरे पास 99 ही है, ठीक है, और मेरे दूसरे अकाउंट में भी है। मैं इसमें बस खाली एक बड़ा अमाउंट उठाने की कोशिश कर रहा हूँ, इसीलिए थोड़ा सा रोका है इसको, क्योंकि ये मेरी हमेशा नज़र में रहे। और यहाँ पे देखिए 94 पे अभी चल रहा है और 94 पे चल रहा है। तो देखिए जो छोटे इन्वेस्टर हैं, देखिए मैंने वीकली चार्ट लगाया, आप ध्यान से देखिए, जो छोटे इन्वेस्टर हैं वो क्या करें कि वो यहाँ पे धीरे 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 करके माल उठाएं, ठीक है ना। जिनको हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार करके भी डालना है तो वो यहाँ पे धीरे धीरे करके माल उठाएं, ठीक है। जिनको लाख रुपए से ऊपर डालना है वो अभी यहाँ पे कुछ भी ना करें, कोई इन्वेस्टमेंट ना यहाँ पे करें, उनको बस खाली वेट करना है। क्या करना है? वेट करना है। देखिए मैं बताता हूँ कैसे वेट करना है। देखिए यहाँ पे जब पिछली बार जब ये 50 पैसे पे गया था, आपको पता है, जब ये पिछली बार 50 पैसे पे गया था तो ये लगभग 17 रुपए के आसपास गया था। आपको मैं यहाँ पे चार्ट दिखाता हूँ, यहाँ पे आप देखिए, थोड़ा सा आ, यहाँ पे आप देख सकते हैं, जब ये 50 पैसे पे गया था तो यहाँ पे देखिए छिहत्तर पैसे पे, छिहत्तर पैसे पे आपको यहाँ पे बीएसई पे दिख रहा है, ठीक है। लेकिन आप अगर आप एनएससी पे देखेंगे तो आपको थोड़ा सा आ, कम देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जाने के बाद ये स्टॉक लगभग अट्ठारह रुपये के आसपास गया है, देख रहे हैं। यहाँ पे जाने के बाद मैं बस वही इंतज़ार कर रहा हूँ और आप लोगों को भी बोल रहा हूँ कि अभी नब्बे पैसे है, तो जो छोटे इन्वेस्टर हैं वो क्या करें, जिनको देखिए हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार भी अगर इन्वेस्ट करना है तो वो क्या करें, इस लेवल पर धीरे धीरे करके बाइंग करें। किस लेवल पर? चौरानवे पैसे पर। ठीक है, मैंने मंथली चार्ट लगाया है, ठीक है ना। इस लेवल पर धीरे धीरे करके बाइंग करें, क्योंकि अगर आप यहाँ पे धीरे धीरे करके बाइंग करेंगे तो अगर ये थोड़ा सा नीचे आके अगर ये ऊपर की तरफ भागेगा तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाएगा। जो बड़े इन्वेस्टर हैं वो इस स्टॉक पे पूरी नज़र बिठा के रखें, क्योंकि ये आपको भी पता है कि यहाँ से थोड़ा सा ये फिर एक बार करेक्शन होगा और फिर उसके बाद वहाँ से अपर सर्किट का सिलसिला जारी हो जाएगा, ठीक है ना। ये सभी को पता है जो बड़े इन्वेस्टर हैं, और वो वेट करें एक अच्छे लेवल का। उस लेवल पे अगर ये अस्सी पचासी पे आपको मिलता है या पचहत्तर पे सत्तर पे मिलता है तो आप यहाँ पे बाइंग कर लें। बाइंग करने के बाद अगर उस लेवल पे बाइंग करेंगे तो ये फिर से अपर सर्किट लगना चालू हो जाएगा, ठीक है। और देखिए, अगर आपको, आपको भी अगर बाइंग करना हो तो अगर मान लीजिए आप लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो आप उसमें से पचास लाख, सॉरी पचास हज़ार आप यहाँ पे इन्वेस्ट अभी भी कर सकते हैं। लेकिन हाँ, पचास हज़ार जो आप इन्वेस्ट करेंगे वो हर एक टाइम होराइजन पे करेंगे, ये नहीं कि मैं चौरानवे पे ले लूँ, ठीक है। अब अगर यहाँ पे सत्तर पैसे भी जाता है तो आपका बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगा। चौरानवे पैसे पे आप अगर उठाएंगे तो आपका लॉस बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो आप धीरे धीरे करके माल उठाइएगा, ठीक है। और फ्यूचर में अगर ये तीन रुपये भी जाता है, आप एक सपोज मानिए तीन रुपये के अगर आसपास भी जाता है तो आपको एक बहुत बड़ा प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है ना। मैं तो सत्रह रुपये का लेवल की बात कर रहा हूँ कि अगर सत्रह रुपये का अगर ये लेवल टच करता है, या यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एक रिसेंट लेवल है चार से पाँच रुपये का, अगर वो लेवल टच करने को मिलता है, और फिर उसके बाद एक सत्रह रुपये से पहले एक है ग्यारह रुपये का लेवल, ग्यारह बारह रुपये का लेवल, अगर वो लेवल टच करने को मिलता है तो और भी बेनिफिट आपको मिल सकता है, ठीक है ना। तो देखिए, कभी भी जब पेनी स्टॉक में हम इन्वेस्ट करते हैं तो हम धीरे-धीरे भी इन्वेस्ट करते हैं, और जब हम सेल करते हैं तो भी हम धीरे-धीरे हर, हर एक लेवल पे सेल करते हैं। Okay, thank you friend.